Hello students, welcome to the INFOCAPSULE. INFOCAPSULE के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम प्रियंका है, मैं आपकी reasoning मेंटोर हूँ और मैं आपको करवा रही हूँ RRB NTPC की तैयारी। RRB NTPC की तैयारी में हमने चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप कोई भी चैप्टर पढ़ना चाह रहे हो जो NTPC के एग्ज़ाम में reasoning सेक्शन में आता है तो आप मेरे वीडियो YouTube पे जाके देख सकते हैं। बस आपको करना ये है कि आप YouTube पे जाइए, उसके बाद आप YouTube पे टाइप करिए INFOCAPSULE और INFOCAPSULE में जाके आप प्रियंका मैम टाइप करिए तो आपको मेरी सारी की सारी वीडियोस उसमें मिल जाएंगी। अब उसके बाद अब बात करते हैं, हम पढ़ रहे हैं PREVIOUS YEAR PAPER। NTPC के एग्जाम में PREVIOUS YEAR PAPER में कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे, किस तरह का पैटर्न आता है, हम इस चीज़ के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। मैंने प्रीवियसली बहुत सारी वीडियोस शूट कर ली हैं इस चीज़ के लिए कि कौन-कौन से PREVIOUS YEAR EXAM में कौन-कौन से पेपर आए, कौन-कौन से शिफ्ट में कौन से पेपर आए, तो आप उसको देखकर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस हमारे NTPC के एग्ज़ाम में आते हैं। जैसे बात करें हम अपने क्वेश्चन की, क्वेश्चन है if sweet is written as X A H G U then horse is. देखिए ये हमें कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है। कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन में पहले हमको कोड दिया हुआ है स्वीट का, ठीक है, कि स्वीट का कोड क्या है। तो स्वीट का कोड क्या है हमारा, अगर हम स्वीट का कोड की बात करें, स्वीट का कोड है हमारा, ठीक है, ये स्वीट है और इसका कोड हमें दिया है X A H G U, ठीक। अगर यहाँ पे देखें तो एस से एक्स देखें, T U V W, T U V W X, तो एस से एक्स में आने पे प्लस का फाइव हो रहा है हमारा। अब इसके बाद डब्ल्यू से ए में W X Y Z A, तो यहाँ पे आ रहा है प्लस का फोर। फिर ई एफ जी एच, ये होगा प्लस का थ्री, ई के बाद ई से जी में आएगा प्लस का टू और टी से यू में हो रहा है प्लस का वन। तो हमारा लॉजिक इसमें क्या चल रहा है, इसमें हमारा लॉजिक चल रहा है प्लस का फाइव, प्लस का फोर, प्लस का थ्री, प्लस का टू और प्लस का वन, ये हमारा इसमें लॉजिक चल रहा है। तो हमने ये फाइंड कर लिया कि ये वाला लॉजिक हमारा इसमें चलेगा। तो इस बेस में हमें क्वेश्चन फाइंड करना है हॉर्स का कोड। तो अगर हम हॉर्स का कोड निकालें H O R S E, ये हम फाइंड करेंगे हॉर्स का कोड। तो हॉर्स का कोड में अगर हम प्लस का फाइव, प्लस का फोर, प्लस का थ्री, प्लस का टू, प्लस का वन, ये हम लॉजिक लगाएंगे। तो एच से अगर प्लस फाइव करें तो H I J K L M, तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा एम, ठीक। फिर ओ से प्लस का फोर करेंगे, O P Q R S, तो यहाँ पे आ गया हमारा एस। फिर आर से प्लस का थ्री आर एस टी यू, तो यहाँ पे हमारा आ गया यू। फिर एस से प्लस का टू टी यू, यहाँ पे आ गया हमारा यू। फिर ई से प्लस का वन करेंगे तो क्या आएगा, ई से आएगा एफ। तो हमारा आंसर क्या आ गया, M S U U F. जो क्वेश्चन में हमको लॉजिक दिया था वही सेम लॉजिक अगर हम फाइंड करेंगे तो लॉजिक फाइंड करने में हमारा आंसर आ रहा है एम एस डबल यू एफ। तो अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शन हम चेक करते हैं, फर्स्ट ऑप्शन क्या हमारा इससे मैच करता है, नहीं, फर्स्ट ऑप्शन हमारा मैच नहीं कर रहा है, सेकंड वाला भी मैच नहीं कर रहा है, थर्ड वाला भी मैच नहीं कर रहा है, लेकिन हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है वो उससे मैच कर रहा है, यानी इस बेस के इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। अब बात करें हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट यह है, five people P Q R S T and V visit an office on certain days of a week. They work as a plumber, carpenter, cook, electrician and doctor in random order. फिर उसके बाद दिया हुआ है a person pursues only one profession and visit the office only one day in a week. Consider the following information and answer based on it. अब हमको क्या दिया हुआ है, पांच लोग दिए हुए हैं पी क्यू आर एस और टी। वो क्या कर रहे हैं, सप्ताह के, के कुछ दिन कार्यालय अपने जा रहे हैं, ठीक है। उसमें से एक प्लम्बर है, एक बढ़ई है, एक कुक है, इलेक्ट्रिशियन है, एक डॉक्टर है। ये इनका अलग-अलग प्रोफेशन है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ये, इनका ऑर्डर यही सेम हो, किसी का भी कोई भी प्रोफेशन हो सकता है। फिर हमसे कहा गया है कि एक व्यक्ति एक ही पेशा रखता है, यही जो चीज़ बताई है कि एक पर्सन एक ही प्रोफेशन रखता है। फिर बोला है निम्नलिखित जानकारी पर विचार करें और इस आधार पर हमें आंसर दे। फाइव पर्सन दिए P Q R S T, ठीक, हमको इनका अलग-अलग प्रोफेशन दिया हुआ है। अब द प्लम्बर फाइव पर्सन है, विजिट ऑफिस एवरी मंडे। अब देखिए फाइव पर्सन हमारे कौन कौन से हैं, P Q R S T, ये हम कर सकते हैं, टेबल बना के सॉल्व करेंगे। फिर हमारा कौन कौन सा क्या है, ये हमारा है प्लम्बर, कारपेंटर, कुक, इलेक्ट्रीशियन और डॉक्टर, ये हो गया हमारा, ठीक। अब ये अलग-अलग डे में जाते हैं, तो डे अगर हम डे की टेबल अगर हम अलग बनाएं, अभी हम इसको अगर ऐसे सॉल्व करके देखते हैं, the plumber visit office every Monday, Monday को प्लम्बर जाता है।
P is an electrician who comes neither on Tuesday nor Thursday. P एक इलेक्ट्रिशियन है, वो ना ही पी देखिए अब यहाँ पे हम ये करें फाइव डेज अगर जाता है तो यहाँ पे हमारा मंडे कर सकते हैं हम, ट्यूसडे कर सकते हैं, ठीक है, और इधर हम कर देते हैं वेनसडे, फिर थर्सडे और फ्राइडे, ये हमारा हो गया। तो जो मंडे को जाता है प्लम्बर, तो लिखा है पी एक इलेक्ट्रिशियन है जो ना तो ट्यूसडे को जाता है ना थर्सडे को जाता है। पी एक इलेक्ट्रिशियन है तो वो ट्यूसडे को नहीं जाता है और थर्सडे को नहीं जाता है, ठीक है। अब देखिए हमसे कहा गया था जो प्लम्बर है वो मंडे को जाता है, यानी कि ये हमारा प्लम्बर भी नहीं हो सकता, ठीक है, और ये मंडे को भी नहीं जा सकता, तो हमारे पास क्या बचा, वेनसडे और फ्राइडे। ये बोला है T is a carpenter, R is not plumber. T जो है कारपेंटर है और आर जो है प्लम्बर नहीं है। टी अगर कारपेंटर है तो ये मंडे को नहीं जा सकता, क्यों? क्योंकि जो मंडे को जाता है वो हमारा प्लम्बर है। ये बोला है the person who visit the office on Thursday is not a doctor. जो थर्सडे को जाता है वो डॉक्टर नहीं है, ठीक। फिर बोला गया है S works on Tuesday and T works on the following day. S जो है मंगलवार को जाता है और टी उसके अगले दिन जाता है। तो एस अगर हमारा ट्यूसडे को जा रहा है तो टी उसके नेक्स्ट डे जाएगा, टी हमारा जाएगा वेनसडे को। तो टी यहाँ पे आ गया, तो टी का हो गया हमारा वेनसडे। टी हमारा वेनसडे को नहीं जाता है, यानी टी हमारा प्लम्बर नहीं हो सकता, ठीक है। और जो थर्सडे वाला है वो डॉक्टर नहीं हो सकता। अब देखिए पी की बात करी गई, पी हमारा इलेक्ट्रिशियन हो गया, तो पी हमारा या तो वेनसडे को जाएगा या हमारा फ्राइडे को जाएगा। क्यू के बारे में अभी इंफॉर्मेशन हमें नहीं दी हुई है तो क्यू के अभी साइड में रख देते हैं। आर जो है वो हमारा प्लम्बर नहीं है। अब देखिए जो मंडे को जाता है वो हमारा है प्लम्बर। तो अगर हम देखें कि मंडे के लिए हमारे पास, अब देखिए ये प्लम्बर नहीं हो सकता। अगर हम क्यू को देखें, क्यू अगर हमारा मंडे को जाएगा तो ये हमारा हो गया प्लम्बर, ठीक है। क्यू हमारा मंडे को हो गया, ट्यूसडे को हो गया, और ये हमारा आर बचा। जो थर्सडे को जाता है वो डॉक्टर नहीं है। अगर हम यह इसको हम देखें, ये हमारा इलेक्ट्रिशियन हो गया, क्यू हमारा प्लम्बर हो गया, आर हमारा आ, ये कारपेंटर हमारा हो चुका था, इलेक्ट्रिशियन हो चुका था, डॉक्टर ये भी नहीं हो सकता, क्यों? आ, हाँ, आर हमारा जो है कारपेंटर हो सकता है और कारपेंटर नहीं हो सकता है क्योंकि कारपेंटर ऑलरेडी हमें दिया हुआ है। तो आर हमारा कुक हो सकता है और डॉक्टर हो सकता है। तो अगर ये हमारा डॉक्टर होगा तो ये हमारा थर्सडे को नहीं जाएगा, ठीक है। अगर हम आर को मान के चले तो देखिए आर को अगर हम डॉक्टर कर दे।
आर हमारा आ गया अगर डॉक्टर, आर हमारा हो गया डॉक्टर, तो ये थर्सडे को नहीं जाएगा, तो थर्सडे इसका कैंसिल हो गया। तो आर या तो हमारा वेनसडे, वेनसडे के हमारा हो चुका था, ठीक है, वेनसडे हमारा हो चुका है, तो आर हमारा आ जाएगा फ्राइडे को, ठीक। फिर एस को देखा जाए, एस हमारा ट्यूसडे को जाता है, तो ट्यूसडे अब हमारा यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे हमारा बचा कुक, ठीक। डेज की बात करें तो टी हमारा वेनसडे को जा रहा है, क्यों? क्योंकि एस हमारा ट्यूसडे को जा रहा है, एस हमारा ट्यूसडे को जा रहा है, टी हमारा वेनसडे को जा रहा है। प्लम्बर जो है वो मंडे को जा रहा है, तो मंडे पता लग गया हमें, ट्यूसडे पता लग गया, वेंसडे पता लग गया। जो थर्सडे को जा रहा है वो डॉक्टर नहीं है, तो हमारे पास कौन सा बच रहा है, हमारा जो है बच रहा है ये, ठीक है। पी के बारे में हमें क्या कहा था, पी जो है ट्यूसडे और थर्सडे नहीं जाता है, तो पी ट्यूसडे थर्सडे नहीं जाता है, तो पी हमारा फ्राइडे को जा सकता है या फिर कोई और दिन भी हमारा जा सकता है। एक बार और चेक कर लेते हैं। तो बोला गया है पी जो है मंडे को, प्लम्बर मंडे को जाता है, तो जो हमारा प्लम्बर है वो हमारा मंडे को जा रहा है, ठीक। उसके बाद बोला है पी एक इलेक्ट्रिशियन है, पी इलेक्ट्रिशियन है जो ना तो ट्यूसडे को जाता है ना थर्सडे को जाता है। पी एक इलेक्ट्रिशियन है, वो ना ट्यूसडे को जाता है और ना ही थर्सडे को जाता है। तो ये हो गया, ट्यूसडे को नहीं जाता है, थर्सडे, मंडे, ट्यूसडे, थर्सडे निकल गया, यानी हमारे पास वेनसडे भी आ गया, तो मंडे, ट्यूसडे, थर्सडे और वेनसडे, तो ये आएगा हमारा फ्राइडे को। कहाँ आएगा? फ्राइडे को, ठीक। फिर आगे दिया हुआ है the person who visit the office on Thursday is not a doctor. जो थर्सडे को जाता है वो डॉक्टर नहीं है। तो अगर हम इसको डॉक्टर अभी ना माने, इसको अगर हम कुक माने, अगर ये हमारा आर हमारा कुक है तो ये हमारा थर्सडे को जा सकता है, ठीक है। और ये हो गया। इसके बाद जो हमारा एस हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा डॉक्टर, तो एस हमारा डॉक्टर हो जाएगा और ये जाता है ट्यूसडे को। फिर आगे दिया हुआ है S work on Tuesday, S जो है हमारा ट्यूसडे को वर्क करता है और टी वर्क करता है उसके बाद, तो टी हमारा वर्क करता है वेनसडे को। ये हो गया। अब इस तरह से ये हमारा सॉल्व हो गया। हमारा क्या आया, पी एक इलेक्ट्रिशियन है वो फ्राइडे को जाता है, क्यू हमारा प्लम्बर है और मंडे को जाता है, और आर हमारा कुक है वो थर्सडे को जाता है, और एस हमारा डॉक्टर है वो ट्यूसडे को जाता है, और टी हमारे कारपेंटर है और वो वेनसडे को जाता है। अब ये हो गया हमारा सॉल्व। इस बेस पे अब हम इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखते हैं इसका क्या क्वेश्चन है।
Which is the right combination, सही कॉम्बिनेशन कौन सा है? मंडे इलेक्ट्रीशियन, मंडे को देखिए, मंडे को जाता है हमारा क्यू, क्यू हमारा एक इलेक्ट्रीशियन है नहीं, क्यू हमारा प्लम्बर है। फिर क्या है? थर्सडे कुक, तो थर्सडे को कुक का कॉम्बिनेशन जो थर्सडे को जाता है वो कुक है, यानी कि कॉम्बिनेशन हमारा सही है। फिर दिया है ट्यूसडे कारपेंटर, तो ट्यूसडे में हमारा जाता है एस, लेकिन एस हमारा कारपेंटर नहीं है, एस हमारा है डॉक्टर। और ऑप्शन नंबर डी है फ्राइडे डॉक्टर, तो फ्राइडे को, फ्राइडे को हमारा ये है कि वो डॉक्टर नहीं है, वो इलेक्ट्रिशियन है। तो दी गई इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग केवल हमारा ऑप्शन नंबर टू ऐसा है जो हमारा सही है, बाकी सारे ऑप्शन हमारे रॉन्ग है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ने, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the doctor visits the office on, doctor ने कार्यालय का दौरा कब किया? तो डॉक्टर हमारा कौन था? डॉक्टर है हमारा एस, और वो कब जाता है? ट्यूसडे को। तो ट्यूसडे को जाएगा, तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। तो अब हो गया इसका answer option number D Tuesday. अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who is the plumber, plumber कौन है? तो प्लम्बर यहाँ पे कौन है? इलेक्ट्रिश प्लम्बर, सॉरी प्लम्बर है हमारा क्यू। तो अगर क्यू हमारा प्लम्बर है तो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा क्यू। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हो गए हमारा इसकी पजल सॉल्व, ये आई थी हमारा RRB NTPC के एग्जाम में। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? An assertion and a reason are given below, एक कभी कथन और एक कारण आ, नीचे दिए गए हैं। असर्शन हमें क्या दिया हुआ है और रीजन क्या दिया हुआ है? पके आम होने पर, होने पर आम मीठे होते हैं, इसका कारण क्या होगा? भारत में मुख्य रूप से गर्मियों में आम उपलब्ध होते हैं। अब फर्स्ट हमारा स्टेटमेंट है, असर्शन है और उसका एक रीजन दिया हुआ है कि आ, कथन ये दिया है कि आम पके होते, पके होने पर आम मीठे हो जाते हैं। ये चीज़ एक हमें स्टेटमेंट दिया है। इस पेज पे इसका रीज़न दिया हुआ है कि आम क्यों पक रहा है, कहा गया है भारत में मुख्य रूप से गर्मियों में आम उपलब्ध होते हैं। अब गर्मियों में आम उपलब्ध होने का आम के मीठे होने से कोई संबंध नहीं होता है। क्यों? क्योंकि कई सारे फल होते हैं जो हमारे गर्मी के मौसम में ना होके ठंड के मौसम में भी होते हैं, लेकिन वो भी फिर भी मीठे होते हैं। तो अगर हम ये रीज़न दें केवल गर्मी की वजह से जो है आम, आम के अंदर मीठापन आता है, तो ये हमारा पूरी तरह से गलत हो जाएगा। तो अगर हम इसमें ऑप्शंस की बात करें, ऑप्शन क्या कहा गया है? Both A and B, A and R are true but R is a correct explanation of A. कि ए और आर दोनों सत्य है। ये चीज़ तो सत्य है कि गर्मियों में आम मीठे होते हैं, आम पकने पर मीठे होते हैं, ये चीज़ हमारी सही दी हुई है, लेकिन ये चीज़ राइट है। लेकिन ये चीज़ कैसे, ये भी हमारा सही है कि हाँ भारत में आम गर्मियों में उपलब्ध होते हैं, ये दोनों कथन अपनी तरफ सही दिए, लेकिन अगर हमसे कहा जाए कि सेकंड वाला जो रीज़न है वो फर्स्ट इसका अभी कथन की असर्शन का कायदे से एक्सप्लेन करता है, तो एक्सप्लेन नहीं करता, तो इस वजह से इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू, यानी ए और आर दोनों सत्य है लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ये होगा। क्यों? क्योंकि ये इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है कि आम का पकने पे मीठा होना गर्मियों में उपलब्ध होने से संबंधित है, इस वजह से स्टेटमेंट दोनों सही है लेकिन वो उसको रिलेट नहीं करता है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट है statement followed by some conclusions are given below. हमें इसमें स्टेटमेंट दिया है और कंक्लूजन दिया है। स्टेटमेंट क्या है? Smoking is injurious to health and one of the causes of cancer. धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और कैंसर के कारणों में से एक है। यानी इसका मतलब कि जो हम धूम धूम्रपान जो होता है, स्मोकिंग होती है, वो शरीर को नुकसान करती है लेकिन और उससे कैंसर होता है। ये एक पहला हमारा स्टेटमेंट दिया हुआ है। अब देखते हैं हमारा सेकंड स्टेटमेंट क्या है। सेकंड है government has prohibited smoking in public places. सरकार ने सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान करने पर रोक लगा दी है। तो ये हमारा हो गया कथन। इसके बेस पे हम निष्कर्ष निकालते हैं। लिखा है धूम्रपान से कैंसर होता है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा हंड्रेड परसेंट ट्रू होगा। क्यों? क्योंकि फर्स्ट स्टेटमेंट में हमसे कहा गया है कि स्मोकिंग जो है, धूम्रपान जो है वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और कैंसर जो है, कैंसर होने का जो भी रीज़न होता है उसमें से एक रीज़न धूम्रपान भी होता है। तो हम ये डायरेक्ट कह सकते हैं कि अगर कैंसर होने का एक रीज़न धूम्रपान हो सकता है तो धूम्रपान से कैंसर भी होता है। तो पहला वाला निष्कर्ष हमारा पूरी तरह से सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट क्या है, सिगरेट की बिक्री पर रोक लगाई जानी चाहिए। तो जब सरकार को पता है कि सिगरेट पीने से कितनी बीमारियां होती हैं, सारी चीज़ें होती हैं, तो गवर्नमेंट को इस चीज़ पर रोक लगानी चाहिए। तो ये भी हमारा निष्कर्ष पूरी तरह से सही होगा। तो अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी जो होगा, यानी both one and two follows, एक और दो दोनों अनुसरण करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमसे स्टेटमेंट में कहा गया है कि स्मोकिंग जो है वो हेल्थ के लिए हानिकारक होती है और किससे कैंसर होता है, और गवर्नमेंट ने सार्वजनिक स्थानों पर रोक लगा दी है, तो उससे कंक्लूजन ये तो निकलता है कि हाँ स्मोकिंग से कैंसर होता है, तो अगर कैंसर हो रहा है तो सरकार को इसकी बिक्री पर रोक लगा देनी चाहिए। तो ये दोनों हमारे सही हो जाएंगे, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें।
नेक्स्ट है हमारा rearrange the jumbled letter to make a meaningful word and then select the one which is different. एक सार्थक शब्द बनाने के लिए जंबल लेटर्स को फिर से व्यवस्थित करिए, फिर जो अलग है उससे चुने। ये हमारा जंबल्ड, जंबल्ड नंबर और ऑड वन आउट का मिक्स क्वेश्चन है। इसमें हमें क्या दिया हुआ है, चार ऑप्शन दिए हैं। इन चार ऑप्शन में जो हमें लेटर्स दिए हैं उनको मीनिंगफुल वर्ड अरेंज करना है और अरेंज करने के बाद हमको इसको क्या करना है, अरेंज करने के बाद इसमें ऑड वन आउट फाइंड करना है। अगर हम फर्स्ट ऑप्शन की बात करें ओ ई एन एस, अगर हम इसको मीनिंगफुल वर्ड बनाएं तो हमारा आ जाएगा नोज। ठीक, फिर सेकंड की बात करें तो सेकंड हमारा क्या है, के डब्ल्यू एल ए, तो क्या हो रहा है, वॉक। ठीक है, और सी की बात करें ए एल I N, इसको हम लिख सकते हैं नेल। ठीक है, और डी ऑप्शन है ई डी ए एच, इसको हम कर सकते हैं हेड। अब ये हमारे चारों के चारों मीनिंगफुल वर्ड बन गए हैं। अब मीनिंगफुल वर्ड बन गए, अब हमको इसमें से ऑड फाइंड करना है कि इसमें ऑड कौन है। तो अगर हम ऑड फाइंड करें तो देखिए नोज, नेल और हेड, ये जो तीन हैं ये हमारे बॉडी पार्ट्स को डिनोट कर रहे हैं, जबकि वॉक हमारा बॉडी पार्ट्स को नहीं डिनोट कर रहा है। तो हम ये वाला लॉजिक अगर लगाएंगे तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि एक्सेप्ट ऑप्शन वन, थ्री एंड फोर, यानी कि विकल्प एक, विकल्प तीन और विकल्प चार को छोड़कर विकल्प नंबर जो दो है वो अलग है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्या है, study the following diagram and answer questions based on it. The colour preferences of children are given. निम्नलिखित आरेख का अध्ययन करें, उसके आधार पर प्रश्नों का उत्तर दें। बच्चों की रंग वरीयता को दिया गया है। स्टूडेंट है उनको कुछ कलर्स को पसंद करते हैं, उस बेस पे उसको दिया गया है। अब देखिए ये जो हमारा रेक्टेंगल है ये वाइट डिनोट कर रहा है, आ, सर्किल हमारा ब्लैक डिनोट कर रहा है और ये डायग्राम हमारा ब्राउन डिनोट कर रहा है। तो अब हम क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या है, कितने बच्चे, how many childrens like, how many children like both brown and white but not black. ऐसे बताना है और चिल्ड्रंस जो ब्राउन पसंद करते हैं और वाइट पसंद करते हैं लेकिन ब्लैक नहीं पसंद करते हैं। तो अगर ब्राउन और वाइट अगर हम देखें तो ये है हमारा ब्राउन और वाइट है, सॉरी ये है हमारा ब्राउन और वाइट है हमारा ये, ये ब्राउन है और ये वाइट है। और हमको पता करना है जो ब्लैक नहीं है, ब्लैक हमारा सर्किल शो कर रहा है। तो अगर हम इसमें देखें तो सर्किल के अंदर हमारे सारे के सारे आ रहे हैं, ठीक। तो कोई भी बच्चा हमको ऐसा नहीं दिख रहा है जो हमारा ब्राउन भी हो ब्राउन भी पसंद करता और वाइट भी पसंद कर रहा हो। क्यों? क्योंकि बाकी जो अंदर नंबर्स आ रहे हैं वो सब हमारे सर्किल में आ रहे हैं और सर्किल हमारा ब्लैक डिनोट कर रहा है और हमें ब्लैक नहीं चाहिए, तो इस वजह से इसका आंसर होगा नन, यानी कोई भी ऐसा नहीं है जो हमारे ब्राउन और वाइट को पसंद करते हैं लेकिन ब्लैक को पसंद नहीं करते हैं। अब बोला है the ratio of children who like brown to those who like black, brown का ब्लैक से रेशियो। तो अगर ब्राउन हम देखें, ब्राउन हमारे कितने हैं, ब्राउन हमारे ये है 20, 50 और एक 30, ये हमारे ब्राउन है। तो टोटल अगर ऐड करेंगे तो यहाँ आएगा 50 प्लस 30 प्लस 20, तो क्या आ गया 100 ब्राउन हो गया। ब्राउन का ब्लैक से। अब ब्लैक, ब्लैक हमारे कितने हैं, ब्लैक हमारे सर्किल वाले, सर्किल में सबको ऐड करो, 10 और 30 40, 40 और 50 90, 90 और 100 और 120। अगर इनका रेशियो फाइंड करेंगे फाइव टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, कितना आ गया हमारा ratio five is to six. Options की अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का आंसर होगा, यानी अगर हम फाइंड करें ब्राउन का ब्लैक से रेशियो तो हमारा रेशियो है फाइव इज टू सिक्सटीन। तो इस बेस पे इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। बस करा कुछ नहीं गया है ब्राउन से ब्लैक में निकालने के लिए कि हमारे जो ब्राउन में जितने पर्सन्स थे, ये जो हमारे पूरे ऊपर से नीचे पर्सन दिए हुए थे उन सबको ऐड कर लिया है, और उसके बाद जब ब्लैक से निकाला है तो, तो ब्लैक में टोटल जितने नंबर ऑफ चिल्ड्रेन थे उन सबको ऐड कर लिया है, फिर उनका रेशियो फाइंड कर लिया है, तो रेशियो फाइंड करके हमारा फाइव इज टू सिक्स आ जाएगा। अब ये हो गए हमारे एनटीपीसी के क्वेश्चन। हमारे RRB एनटीपीसी के एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको और प्रैक्टिस करनी है तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप PREVIOUS YEAR PAPER सॉल्व करिए, हमारी वेबसाइट INFOCAPSULE.in पर लॉगिन भी कर सकते हैं, उसमें आपको कई सारे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे जो लेटेस्ट पैटर्न के हैं। इसके अलावा आप मेरी वीडियोस भी देख सकते हैं जो जिसमें मैंने सारे के सारे PREVIOUS YEAR PAPER पढ़ाए हैं जो भी हमारे एनटीपीसी के एग्ज़ाम में आते हैं। तो अपनी तैयारी करते रहिए किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, उसमें प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी आप किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर पाओगे। कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं हो, रूल हो नहीं होता कि आप जो है, अ, कोई तुक्का नहीं होता कि आप तुक्का से जाके एग्ज़ाम को क्रैक कर लो। एग्ज़ाम क्रैक करने की सिर्फ एक ट्रिप है, बस प्रैक्टिस। जितनी आप प्रैक्टिस करोगे इतनी जल्दी आप किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर पाओगे।